हेलो स्टूडेंट्स, तो देखो लास्ट क्लास हम लोगों ने अपने चैप्टर Atomicstructure में बात की थी अबाउट क्वांटम नंबर्स। हमने देखा था कि प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या होता है, एजीमुथल या फिर सब्सिडरी या फिर हाँ एंगुलर क्वांटम नंबर क्या होता है। उससे पहले हम लोगों ने बेसिकली हाइजेनबर्ग्स प्रिंसिपल को डी ब्रोगली कंसेप्ट के साथ रिलेट करना सीखा था। हमने देखा था कि हाइजेनबर्ग्स अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या कहता है, तो ये कहता है कि न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन मिलने की सिर्फ प्रोबेबिलिटी होती है, आप अश्योरिटी नहीं दे सकते हो कि इलेक्ट्रॉन वहां पर मिलेगा ही मिलेगा। और फिर हम लोगों ने बात की थी क्वांटम नंबर्स के बारे में। चलिए आज हम बढ़ते हैं आगे और मूव करते हैं अपने थर्ड और बड़े इंपॉर्टेंट क्वांटम नंबर के ऊपर, जिसका नाम है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर। तो देखिए मैग्नेटिक क्वांटम नंबर क्या बताता है। मैग्नेटिक क्वांटम नंबर बेसिकली आपको ये बताता है कि न्यूक्लियस के चारों तरफ, देखो ध्यान से समझना, हाइजेनबर्ग ने बोला कि न्यूक्लियस के चारों तरफ आप इलेक्ट्रॉन मिलने की सिर्फ प्रोबेबिलिटी बता सकते हो। तो न्यूक्लियस के चारों तरफ ऐसे रीजन बनते हैं, एक रीजन ऐसा बनेगा जहां इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस बहुत कम होंगे, एक होगा जहां बहुत ज्यादा होंगे, है ना। इस तरह से क्या करते हैं हम न्यूक्लियस की तरफ रीजन्स देखते हैं। तो वो रीजन जहां पर इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं उसे हम बोलते हैं ऑर्बिटल। क्या बोलते हैं? ऑर्बिटल। तो जब आपका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है ये बेसिकली एक ऑर्बिटल को डिफाइन करता है। ये आपको बताएगा, देखो मान लो न्यूक्लियस के चारों तरफ इस रीजन में इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा है और एक रीजन इधर है, एक रीजन इधर है, ठीक। तो ये तीन रीजन हो गए जहां इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस ज्यादा हैं। तो इस रीजन को हम लोग इलेक्ट्रॉन क्लाउड भी बोल देते हैं। क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन क्लाउड, क्योंकि इस रीजन में इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस ज्यादा होंगे। इलेक्ट्रॉन यहाँ, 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 यहाँ कहीं पर भी हो सकता है। तो इस रीजन को हम लोग बेसिकली किससे डिनोट कर देते हैं? इलेक्ट्रॉन क्लाउड हम इसको नाम दे देते हैं। समझ रहे हैं आप इस चीज को? तो ये इलेक्ट्रॉन क्लाउड का न्यूक्लियस के अबाउट ओरिएंटेशन कैसा है, किस तरह से इसने अपने आप को थ्री डी डायरेक्शन के अंदर ओरिएंट किया हुआ है, इस चीज को कौन बताता है? मैग्नेटिक क्वांटम नंबर बताता है। अभी थोड़ा और एलाबोरेट करेंगे हम शेप्स के साथ में भी, बहुत ध्यान से आप देखना। But what is magnetic quantum number? It tells, so it represents, represents the orientation, orientation of electron cloud. It represents the orientation of electron cloud in 3D space around the nucleus. ठीक, देखते चलें, धीरे धीरे सबको समझ में आ जाएगा आपको। एक्चुअली क्वांटम नंबर एक एक स्ट्रिंग है, एक स्ट्रिंग को खींचोगे ना तो पूरा वो खींचता हुआ चला हुआ आएगा आपके पास। तो वैसा ही है, जब तक आप लास्ट क्वांटम नंबर पे नहीं पहुंचोगे सबको आप एक साथ एसोसिएट नहीं करते होगे। तो देखते चले, समझते चले, याद आपको जो रखना है वो मैं आपको लास्ट में बता दूंगा सब। चलिए, तो न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन क्लाउड अपने आप को कैसे अरेंज करता है, इसको हमें कौन बताता है? Magnetic quantum number. दूसरी चीज, for each value of m there exist an orbital. क्या एग्जिस्ट करता है? एक ऑर्बिटल एग्जिस्ट करता है। तो पहली चीज, न्यूक्लियस के चारों तरफ ये आपके ओरिएंटेशन को दिखाता है इलेक्ट्रॉन क्लाउड के, और m की हर वैल्यू को, हर वैल्यू के यहाँ पर क्या एग्जिस्ट करता है? एक ऑर्बिटल एग्जिस्ट करता है। यानी बेसिकली देखो, n, n denote करता था शेल, L denote करता है सबशेल, और m किसको डिनोट करता है? ऑर्बिटल को डिनोट करता है। ठीक, तीसरी चीज, for a given value of L, for a given value of L, there are, there are total 2L plus 1 values of M. अब आप ध्यान देना, L बताओ, L किसको दिखाता है? सबशेल को, और M किसको दिखाता है? ऑर्बिटल को। तो L की एक गिवन वैल्यू के लिए, यानी एक गिवन सबशेल के अंदर, इस लाइन का मतलब क्या हुआ? That is in a given subshell, in a given subshell there are, there are total 2L plus 1 orbitals. ठीक, तो L की एक गिवन वैल्यू के लिए M की टोटल 2L plus 1 values होती हैं। यानी अगर मैंने एक सबशेल का नाम ले दिया, फॉर एग्जांपल मैंने बोला S subshell, तो बताओ S subshell के लिए L कितना होता है? 0। अब अगर L 0 है तो देखो सबशेल तो हो गया, यानी S subshell में अगर मैं नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स निकालूं, हाँ, तो नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कितने आएंगे? 2 इंटू जीरो प्लस वन यानी 1। इस एक ऑर्बिटल को हम जनरली ऐसे एक बॉक्स से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? एक बॉक्स। फिर और डिटेल में ले चलूंगा, चलो इसकी बात बाद में करते हैं। ऐसे ही जब आपके पास पी सबशेल होगा तो उसके लिए पी के लिए एल के लिए होती है 1, तो वहां पर 3 ऑर्बिटल्स होंगे। डी सबशेल में 5 ऑर्बिटल्स होंगे और एफ सबशेल में क्या होंगे? 7 ऑर्बिटल्स होंगे। चलो लिख लेते हैं सभी को। पी सबशेल, पी सबशेल के लिए एल कितना होता है? 1। तो जब आप यहां पर नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स निकालेंगे तो वो कितने हो जाएंगे? Two into one plus one that is three. Similarly जब आप चलेंगे डी सबशेल के पास, तो डी सबशेल के पास कितने ऑर्बिटल्स होंगे? एल की वैल्यू हो गई two, two into two plus one that is five, और लास्ट में आएगा आपका एफ सबशेल। तो एफ सबशेल में क्या होगा? Two into five, sorry two into three plus one कितने हो जाएंगे? सेवन। तो अब यहां से एक चीज सीखी हमने, एस सबशेल में एक ऑर्बिटल होता है, पी सबशेल में तीन ऑर्बिटल होते हैं, डी सबशेल में पांच ऑर्बिटल होते हैं और एफ सबशेल में सेवन ऑर्बिटल्स होते हैं। ये ऑर्बिटल क्या होता है अभी बात करते हैं, अभी मैं ढंग से आपको एक्सप्लेन करता हूं ऑर्बिटल का मतलब क्या होता है। चलिए नेक्स्ट चीज जो इंपॉर्टेंट चीज है, that is for a given value of L, for a given value of L, यानी आपको एल पता है, the values of M, ठीक, तो वैल्यूज ऑफ एम है वो कहां से कहां वेरी करती है? These ranges from minus L to plus L, कहां से कहां तक वेरी करती है? माइनस एल से लेकर प्लस एल तक वेरी करती है। तो अब बहुत ही ध्यान से देखें और समझे चीजों को। यहां पर मैं लिख रहा हूं वैल्यू ऑफ एल, ठीक, यहां मैं लिखूंगा, ये ऐसा करो, ऐसे भी नहीं लिखते हैं, इसको थोड़ा और ढंग से लिखते हैं, तीनों को एक साथ कंबाइन करते हैं। मैंने लिखा value of N, principal quantum number, ठीक है, फिर मैं यहां पे लिखूंगा वैल्यूज ऑफ एल, और थर्ड चीज मैं लिखूंगा values of M, that is your magnetic quantum number, ठीक है। अब आप मुझे बताओ, जब एन की वैल्यू होती है वन, एन की वन वैल्यू के लिए एल की एक ही वैल्यू आएगी, यानी एल की वैल्यू कितनी आ गई, कितनी आ गई? जीरो। भाई वैल्यूज ऑफ एल कहां से कहां वेरी करती है? जीरो से एन माइनस वन तक। तो एल की एक वैल्यू आएगी जो कि एल इक्वल टू जीरो होगी। अब जब एल की वैल्यू जीरो है तो वैल्यू ऑफ एम भी कितनी आएगी? वन, तो वो वैल्यू कितनी होती है? जीरो, क्योंकि वो माइनस एल से प्लस एल के बीच में वेरी करती है। तो जब एल जीरो है तो एम माइनस जीरो से प्लस जीरो, एम जीरो ही आएगा। इसी तरह जब एन की वैल्यू होगी टू, कितनी? टू। अब देखो जब एन टू है तो एल की कितनी वैल्यूज आएंगी? दो, एक एल इक्वल टू जीरो और एक एल इक्वल टू वन, सही है। जब एल इक्वल टू जीरो और वन आएगा तो बताओ एम की वैल्यूज कितनी आएंगी? देखो एल जीरो तो एम की एक ही वैल्यू होगी जीरो, और जब एल वन तो एम की कितनी वैल्यूज होंगी? तीन वैल्यूज आएंगी टू एल प्लस वन के हिसाब से, एक माइनस वन, एक जीरो और एक प्लस वन। समझ रहे हैं? ऐसे ही आप आगे चलें, जब आपको एन की वैल्यू मिलेगी थ्री, बताओ थर्ड शेल एल की वैल्यू क्या क्या आएंगी? एल की वैल्यूज आएंगी आपके पास एल जीरो आ सकता है, एल वन आ सकता है और एल की वैल्यू टू आ सकती है, जीरो से लेकर एन माइनस वन तक। अब जब एल जीरो है तो m की एक वैल्यू आएगी m equal to zero. L one है तो m की तीन वैल्यूज आएंगी minus one, zero, plus one. जब एल टू है तो m की पांच वैल्यूज आएंगी minus two, minus one, zero, plus one, plus two. सही है। ऐसे ही आप देखें जब n is equals to four होगा, कितना होगा, n is equals to जब फोर होगा तो आपके पास L की कितनी वैल्यूज आएंगी, zero, L equal to one, L equal to two and L equal to three. Again आप देखें L equal to zero के लिए m की वैल्यू कितनी आएगी, zero. L equal to one के लिए m की वैल्यूज क्या आएंगी, minus one, zero and plus one. L equal to two के लिए m की values minus two, minus one, zero, plus one and plus two. Similarly L equal to three के लिए m की सेवन वैल्यूज आएंगी, minus three, minus one, zero, plus one, plus two and plus three. तो इस तरह से हम L की वैल्यूज से क्या कर सकते हैं, M की वैल्यूज प्रिडिक्ट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, M की वैल्यूज प्रिडिक्ट कर सकते हैं। अब ये M की वैल्यू, जैसे मैंने आपको सिखाया M की हर वैल्यू एक ऑर्बिटल को रिप्रेजेंट करती है। तो अब इन सबका मतलब क्या हुआ, इनका मतलब ये हुआ कि फर्स्ट शेल के अंदर एक सबशेल होता है और उस एक सबशेल में एक ऑर्बिटल होता है जिसे मैं एक बॉक्स से डिनोट कर रहा हूं। सही है। ये एस सबशेल है, एल इक्वल टू जीरो का मतलब होता है एस सबशेल, तो इसे हम एस ऑर्बिटल के नाम से जानते हैं। तो एस सबशेल में एक ही ऑर्बिटल होता है, एस ऑर्बिटल। अब इनकी शेप्स की भी बात करेंगे। इसी तरह आप देखो सेकेंड शेल के अंदर दो सबशेल होते हैं, एक एस सबशेल और एक पी सबशेल। एस की बात तो हमने कर ही ली है। अब आप पी सबशेल की अगर बात करो तो पी सबशेल के अंदर एम की तीन वैल्यूज आ रही हैं, यानी पी सबशेल में तीन ऑर्बिटल्स होते हैं जिन्हें हम तीन बॉक्सेस से डिनोट कर सकते हैं। ये तीन ऑर्बिटल्स होते हैं पी एक्स, पी वाई और पी जेड। तो एम की हर वैल्यू के लिए एक ऑर्बिटल होगा। अब एक चीज पे आप ध्यान दें, यहां पर पी एक्स की वैल्यू प्लस माइनस वन कुछ भी हो सकती है, पी वाई की वैल्यू प्लस माइनस वन कुछ भी हो सकती है और पी जेड की वैल्यू जीरो। और ये ऑर्डर फिक्स नहीं है, this order is not fixed. यानी पी जेड की वैल्यू प्लस माइनस वन हो सकती है, इसके लिए जीरो हो सकती है, इसकी प्लस माइनस वन। लेकिन अगर इस एक की वैल्यू प्लस वन हो गई तो ये पक्का है कि दूसरे की माइनस वन होगी और तीसरे की जीरो। नहीं, ये ऑर्डर भी फिक्स नहीं है, ये जीरो हो गया और ये प्लस वन हो गया तो ये पक्का है कि अगला वाला क्या होगा, माइनस वन होगा। तो देखें एम की वैल्यूज का कोई ऑर्डर नहीं होता है। अगर आपको कोई ऑर्डर बता भी रहा है तो वो गलत है, ऑर्डर फिक्स नहीं होता है, बिल्कुल फिक्स नहीं होता है, रैंडम ऑर्डर है, plus minus one, plus minus one, zero कुछ भी हो सकता है, तीनों में से किसी का कुछ भी हो सकता है। बस आपने दो को फिक्स कर दिया, एक को जीरो एक को माइनस वन, तो ये पक्का है कि उसका अगले वाला क्या होगा, प्लस वन ही होगा। सही है। ऐसे ही मैं आता हूं डी पर, एल इक्वल टू टू कौन से सबशेल को डिनोट करता है, डी सबशेल। तो डी सबशेल में आपके पास देखो one two three four five orbitals बनते हैं, अभी और ठीक से इनको डिस्कस करते हैं। इन फाइव ऑर्बिटल्स के नाम होते हैं D X Y, D Y Z, D Z X, ये बनता है D X square minus Y square D Z square, minus two minus one zero plus one plus two. Order fix नहीं है, किसी के लिए एम की कुछ भी वैल्यू हो सकती है। इसी तरह जब आपके पास एफ सबशेल बनेगा तो देखो एम की सेवन वैल्यूज हैं, मतलब एफ सबशेल के अंदर से सात बॉक्स बनेंगे और वहां पर सात ऑर्बिटल्स होंगे। उनकी नेमिंग हम नहीं करते हैं क्योंकि हमें उनकी जरूरत नहीं है। तो इंपॉर्टेंट चीज आपने यहाँ पे क्या सीखी कि एन की हर एक गिवन वैल्यू के लिए एल की उतनी ही वैल्यूज होती हैं और एल की एक गिवन वैल्यू के लिए एम की two L plus one values होती हैं और एम की हर वैल्यू एक ऑर्बिटल को डिनोट करती है। सही है? तो पहले तो आप ये कॉपी करें, फिर मैं आपको बताता हूं कि एम का minus one, zero, plus one होने का सिग्निफिकेंस क्या है और कैसे हम इन ऑर्बिटल्स की शेप को यहां पर डिस्कस करते हैं। अब देखो, ये जो आपने सीखा ये आपको अब सबको समझ में आएगा, बहुत ही ध्यान से देखना। तो मैं सारी सफाई कर लूँ अब कि मुझे इनकी ज़रूरत नहीं है, ये हमको याद हो गए। अभी देखना आप सबके आंसर्स दोगे। चलिए अब हम बात करते हैं, बहुत देर से मैं ऑर्बिटल ऑर्बिटल बोल रहा हूँ कि ऑर्बिटल क्या होता है। वैसे मैं आपको वर्बली बता चुका हूँ, लेकिन अब समय आ चुका है कि हम इस ऑर्बिटल की डेफिनेशन लिखें। तो what is an orbital? Orbital is, it is basically the region around the nucleus where probability of finding electrons, of finding electrons is maximum. देखो न्यूक्लियस के आसपास ऐसी कोई भी जगह जहां इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस सबसे ज्यादा होते हैं। देखो अब हम बोर्स मॉडल से आगे आ चुके हैं, अब हमने बोर्स मॉडल के अंदर हाइजेनबर्ग को फिट कर दिया है और अब हम हाइजेनबर्ग के हिसाब से बात करें। हाइजेनबर्ग ने बोला कि आप न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन मिलने की सिर्फ और सिर्फ क्या बता सकते हो, प्रोबेबिलिटी बता सकते हो। अब हम उस प्रोबेबिलिटी की बात कर रहे हैं कि न्यूक्लियस के चारों तरफ ऐसी कोई भी जगह जहां पर इलेक्ट्रॉन मिलने के मैक्सिमम चांसेस हो सकते हैं। नॉर्मल चांसेस तो किसी भी रीजन में हो सकते हैं, लेकिन जहां मिलने के मैक्सिमम चांसेस होंगे उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्बिटल बोलते हैं। एक चीज। दूसरा एक और टर्म होता है यहां पर, एक नोड। नोड बोलते हैं, कई बार हम इनको नोडल प्लेन्स के नाम से भी जानते हैं। नोड क्या होता है? नोड न्यूक्लियस के अराउंड वो रीजन होता है, it is the region around the nucleus where no electron is found. समझ रहे हैं? तो जिस रीजन में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं मिलता उस रीजन को हम नोड बोलते हैं। फिर अब अगर ये एक प्लेन होता है तो हम इसे नोडल प्लेन बोल देते हैं, अगर ये एक सरफेस होती है तो हम इसे एक नोडल सरफेस बोल देते हैं, अगर ये एक पॉइंट होता है तो उसे हम नोड बोल देते हैं। समझ रहे हैं इस चीज को? तो दो तरह की चीजें हमने डिफाइन की, एक वो रीजन जहाँ इलेक्ट्रॉन मिलने के मैक्सिमम चांसेस होंगे और एक वो रीजन जहाँ इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस नहीं होंगे, जहाँ इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा उसे हम लोग नोड बोलते हैं। चलिए अब क्योंकि हमने ऑर्बिटल्स की बात कर ली है तो हम अलग-अलग ऑर्बिटल्स की शेप डिस्कस करने चलते हैं और उसी के साथ एम की वैल्यू का सिग्निफिकेंस भी देखेंगे। चलिए तो मैं सबसे पहले बात कर रहा हूं अबाउट एस ऑर्बिटल। देखें एस ऑर्बिटल की शेप होती है स्फेरिकल। तो जो स-, मैंने आपको याद है आपको लास्ट लेक्चर सबशेल की शेप सिखाई थी, तो बेसिकली जो सबशेल की शेप होगी सेम वही आपके ऑर्बिटल की शेप भी होती है। तो अगर मैं एस ऑर्बिटल की बात करूं तो एस ऑर्बिटल में क्या होता है, ये सेंटर पे आपका न्यूक्लियस होगा और एस ऑर्बिटल में क्या होता है, न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन मिलने के जो चांसेस होते हैं वो ऐसे सिमेट्रिकल होते हैं। तो इस स्फेरिकल रीजन में इलेक्ट्रॉन कहीं पर भी मिल सकता है, कौन से ऑर्बिटल के अंदर, एस ऑर्बिटल के अंदर। ठीक है, थोड़ी सी मैं कलाकारी कर रहा हूं लेकिन जरूरी है। तो देखें ये इस तरह से न्यूक्लियस के चारों तरफ का रीजन है जहां पर इलेक्ट्रॉन मिल सकता है और ये बीच में आपका न्यूक्लियस है। तो ये हो गई शेप एस ऑर्बिटल की, ठीक। और ये जो सेंटर है इसको हम बोल देते हैं न्यूक्लियस, और इस स्फेरिकल रीजन में कहीं पर भी इलेक्ट्रॉन क्या हो सकता है, मिल सकता है। अब आपको मैं एक और चीज बताऊं काम की, बोहर के हिसाब से क्या था, न्यूक्लियस से 0.529 एंगस्ट्रॉम, याद है फर्स्ट शेल की रेडियस, यहां इलेक्ट्रॉन मिलना था, लेकिन हाइजेनबर्ग ने इसको इंप्रूव किया। तो अब ये जो अगर मैं बात करूं ये फर्स्ट शेल है अगर, तो इस ये जो रीजन है ये स्फेरिकल रीजन, इस स्फेरिकल रीजन की 0.529 एंगस्ट्रॉम ही रेडियस होती है और अब इलेक्ट्रॉन इस पूरे रीजन में कहीं पर भी मिल सकता है। न्यूक्लियस के चारों तरफ एस सबशेल में इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस इस रीजन में सबसे ज्यादा हैं, इसीलिए इसको हम एस ऑर्बिटल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, एस ऑर्बिटल बोलेंगे। ऐसे ही देखो हम बात करते हैं पी ऑर्बिटल्स की। कौन से ऑर्बिटल की, पी ऑर्बिटल की। तो आपने देखा कि जो आपका सबशेल है पी, पी के लिए एल की वैल्यू कितनी होती है? वन, और एल के लिए जब वन है तो यहाँ पर एम की कितनी वैल्यूज आती हैं? माइनस वन, जीरो और प्लस वन। अब देखिए minus one, zero, plus one का मतलब क्या है? अगर मैं Z, P Z orbital के लिए जीरो मान लूं तो एक्स के लिए हो गई माइनस वन और वाई के लिए हो गई प्लस वन। इंटरचेंज भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको बता चुका हूं ऑर्डर फिक्स नहीं है। बताओ पी की शेप कैसी होती है? हाँ, डम्बल होती है ना। तो देखें अब ये जो P X, P Y, P Z वो क्या डिनोट करता है? एक डम्बल की शेप ऐसी होती है, इनको हम लोब्स के नाम से जानते हैं। तो अगर मैं आपके सामने बनाने चलूं पी एक्स ऑर्बिटल, तो देखो पी एक्स ऑर्बिटल क्या होगा? पी एक्स ऑर्बिटल होगा जब इस पी ऑर्बिटल की दोनों lobes, both the lobes lie along X axis. तो जब एक ऑर्बिटल की दोनों लोब्स एक्सिस के अलोंग लाई करेगी तो उसे हम कौन सा ऑर्बिटल बोलते हैं? पी एक्स। ध्यान से देखें, मान लो ये आपकी वाई एक्सिस है, ये चलो ऐसा करते हैं, ये एक्स एक्सिस लेता हूं, ये वाई लेता हूं। मैं पहले बनाता हूं शेप पी जेड की। क्या बना रहा हूं? पी जेड ऑर्बिटल की। पी जेड की क्यों बना रहा हूं आप सीख देख लोगे, समझ जाओगे थोड़ी देर में, ठीक। तो होगा क्या, पी जेड ऑर्बिटल के अंदर ये सेंटर में तो आ गया न्यूक्लियस, इसकी एक लोब इस प्लेन के ऊपर लाई करेगी और इसकी एक लोब इस प्लेन के नीचे लाई करेगी। दिखाई दे रहा है आपको? तो ये आपका कौन सा एक्सिस है? जेड एक्सिस है। क्योंकि दोनों लोब जेड एक्सिस के अलोंग लाई कर रही है तो इस ऑर्बिटल को हम क्या नाम देते हैं? पी जेड। एक चीज, ठीक। ये देखो, ये न्यूक्लियस इस प्लेन में लाई कर रहा है, ये प्लेन इसको बिल्कुल सेंटर में से कट कर रहा है, तो ना तो ये लोब ना ये लोब इस प्लेन के अंदर है। अगर ये प्लेन इस लोब को कट करता तो हम ये बोलते कि इस प्लेन में भी इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, लेकिन क्योंकि ये प्लेन न्यूक्लियस से पास हो रहा है और दोनों ही लोब्स को ना तो कट कर रहा है ना टच कर रहा है, इसका मतलब इस प्लेन में इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस हैं जीरो, और इस प्लेन को हम जानते हैं by the name of nodal plane. क्या बोलते हैं इसे? Nodal plane. तो देखें पी जेड ऑर्बिटल के लिए एक्स वाई क्या है? नोडल प्लेन है। तो पी जेड ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन क्लाउड ने अपने आप को जेड एक्सिस के अलोंग ओरिएंट किया हुआ है। अब आर्बिटरली मैं इस ओरिएंटेशन को नाम दे दूं अगर m equal to zero, आप चाहो तो इसे m equal to plus one भी लिख सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए ये हुआ पी जेड। अब मैं बनाता हूं पी एक्स और पी वाई को। तो यहां बनाते हैं पी एक्स और यहां बनाते हैं पी वाई। तो आप देखो अगर मैं पी एक्स ऑर्बिटल बनाऊं तो फिर से प्लेन बनाए, इस बार मैं पी एक्स बना रहा हूं तो इसको ले लेता हूं वाई एक्सिस, इसको ले लेता हूं जेड एक्सिस। अब आप देखें ये वही आपका न्यूक्लियस, एक लोब ऊपर और एक लोब नीचे। ये कौन सी एक्सिस हो गई? एक्स एक्सिस। तो क्योंकि दोनों लोब एक्स एक्सिस के अलोंग लाई कर रही हैं इसलिए इसको हम पी एक्स ऑर्बिटल बोलते हैं। अब आप देखो ये वाई ये जेड, तो ये प्लेन आपका कौन सा प्लेन होगा? नोडल प्लेन होगा। बोलो होगा क्या? तीसरी चीज, तीसरी चीज क्या जो मैं आपसे डिस्कस कर रहा था, अगर आपने जेड एक्सिस के अलोंग ओरिएंटेशन को एम इक्वल टू जीरो बोला है तो देखो अब ओरिएंटेशन चेंज हो चुका है। इसके रिस्पेक्ट में एक और नया ओरिएंटेशन आ गया। पहले लोब्स ऐसे थी, अब आप यही डायग्राम में देखो तो लोब्स ऐसे एक्स एक्सिस की तरफ आ चुकी हैं। तो इस ओरिएंटेशन को हम चाहें तो m equal to plus one बोल सकते हैं या फिर माइनस वन बोल सकते हैं। तो देखो ओरिएंटेशन बदला तो m की वैल्यू बदल गई, यानी m equal to zero एक फिक्स्ड एक्सिस के अलोंग ओरिएंटेशन को दिखाता है, m equal to plus one एक दूसरी एक्सिस के अलोंग ओरिएंटेशन को दिखाता है। क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? ऐसी जब आप पी वाई ऑर्बिटल बनाओगे तो उस केस में क्या होगा, तो ये एक्स एक्सिस, ये जेड एक्सिस, ये हो गई आपकी वाई एक्सिस। तो देखिए ये न्यूक्लियस, एक लोब ऐसे ऊपर, एक लोब ऐसे नीचे, सही है। तो ये आपका पी वाई ऑर्बिटल हो गया क्योंकि वाई एक्सिस है। अब बताओ यहां पर एक्स जेड प्लेन कौन सा प्लेन हो गया? ये तो बन गया आपका नोडल प्लेन। अभी कुछ याद नहीं रखना है, बस देखते चलो, समझते चलो और जाने दो, मैं आपको सब सिखाता रहूंगा, ठीक है। तो ये नोडल प्लेन बन गए आपके तीन, ठीक है, वाई एक्सिस। अब देखो इसके रिस्पेक्ट में ये अगर प्लस वन है, वाई एक्स एक्सिस को प्लस वन बोल दिया तो वाई एक्सिस को हम लोग क्या बोल देते हैं, माइनस वन बोल देते हैं, और ये इसका ओरिएंटेशन हो गया। तो इस तरह से पी सबशेल के अंदर आपको इलेक्ट्रॉन क्लाउड के तीन अलग अलग ओरिएंटेशन मिलते हैं, एक एक्स, एक वाई और एक जेड। अगर आप इन तीनों ओरिएंटेशन को कंबाइन कर दो तो देखो ये कुछ इस तरह के दिखाई देंगे। मैं विद कलर्स यूज करता हूं, थोड़ा सा ध्यान से देखना आप। ये अगर जेड एक्सिस बोल दूं, ऑरेंज कलर से मैं यूज करता हूं वाई एक्सिस को, और येलो कलर से यूज कर लेता हूं या पर्पल से यूज कर लेता हूं, चलो इसको एक्स बोल देता हूं, ऑरेंज से मैंने एक्स बनाया था क्योंकि, है ना, और पर्पल से हम ले लेते हैं वाई एक्सिस को, तीनों परपेंडिकुलर है। तो देखो ये जो पर्पल से बनेगा ये आपका पी वाई ऑर्बिटल है, पी वाई। जो ऑरेंज से बनेगा वो हमारा पी एक्स ऑर्बिटल है, और ये जो रेड से पिंक बोलो, जो भी बोलो आप, इससे बनेगा वो आपका पी जेड ऑर्बिटल है। इस तरह से ये तीनों ऑर्बिटल मिलकर पी सबशेल को बनाते हैं। तो ये आपका ओवरऑल क्या बन चुका है, पी सबशेल बन चुका है। और आपको ये बता रहा है कि इस रीजन में एक्स एक्सिस के अलोंग, वाई एक्सिस के अलोंग और जेड एक्सिस के अलोंग यहां, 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 यहां इलेक्ट्रॉन मिलने के क्या होते हैं, मैक्सिमम चांसेस होते हैं। तो ये होता है एम की वैल्यू का सिग्निफिकेंस। जितने ओरिएंटेशन थ्री डी स्पेस में पॉसिबल होंगे आपको एम की उतनी ही वैल्यूज मिलेंगी और उतने ही ऑर्बिटल्स क्या होंगे, डिफाइंड होंगे। ये तो थे एस और पी ऑर्बिटल। एक बार आप सुंदर सुंदर डायग्राम बनाएं, फिर हम मूव करते हैं डी ऑर्बिटल्स की तरफ। चलिए अब देखिए पी शेप, पी ऑर्बिटल्स की शेप्स के बाद, अच्छा एक काम की चीज़ और रह गई इसमें, वो आप ध्यान रख लें। वैसे तो बहुत आसान है, मतलब आपको रटना नहीं पड़ेगा, आप खुद देखो। बहुत, आप यहाँ देखें ऑर्बिटल, ये भी आप लिख ही लो इसी के साथ में, वरना रह जाएगा। और इधर हम बात करते हैं नोडल प्लेन की। आप देखो जब ऑर्बिटल है पी एक्स, पी एक्स, तो नोडल प्लेन कौन है, वाई जेड। तो याद कैसे रखोगे भाई, ये तो एक्सिस हो गई, इसके अलावा जो दो एक्सिस बची वो मिलकर नोडल प्लेन बनाएगी। ऐसे देखो पी वाई, तो बताओ नोडल प्लेन क्या बन जाएगा, एक्स जेड। इस तरह पी जेड, तो नोडल प्लेन क्या बन जाएगा, एक्स वाई। सही है ना। चलिए <clears throat> तो इस तरह से आप पी ऑर्बिटल्स के अंदर नोडल प्लेन्स को डिफाइन कर सकते हो। जब आपका पी एक्स ऑर्बिटल है तो वाई जेड नोडल प्लेन होगा, जब पी वाई ऑर्बिटल है तो एक्स जेड नोडल प्लेन होगा, और जब पी जेड है तो आपका एक्स वाई क्या होगा, नोडल प्लेन की तरह काम कर रहा होगा। सही बात है। चलिए अब मूव करते हैं हम डी ऑर्बिटल्स की तरफ, बात करते हैं डी ऑर्बिटल्स की शेप की और देखते हैं वहां आपको कौन कौन से नोडल प्लेन्स दिखाई देते हैं। तो देखें डी ऑर्बिटल्स, डी ऑर्बिटल्स के लिए एल की वैल्यू होगी टू, एल टू, एम की possible values minus two, minus one, zero, plus one and plus two हो सकती हैं। मतलब आपके पास पांच डी ऑर्बिटल्स होंगे। अब ये मैंने आपको सिखाई दिया था कि डी की शेप कैसी होती है, डबल डम्बल होती है। कैसी होती है, डबल डम्बल। तो देखें डी के पांच ऑर्बिटल्स होते हैं। पहले मैं बात करता हूं डी एक्स वाई ऑर्बिटल की। देखना डी एक्स वाई ऑर्बिटल क्या होता है। डी एक्स वाई ऑर्बिटल में क्या होगा, जो शेप ऑर्बिटल जो लोब्स हैं आपके डबल डम्बल के, वो क्या करते हैं, एक्स वाई प्लेन में लाई करते हैं। कौन से प्लेन में लाई करते हैं, एक्स वाई। तो थोड़ा सा आप ध्यान से देखें, ठीक है, ऐसे करते हैं, ऐसे नहीं बनाते हैं, थोड़ा इजी कर देता हूँ इसको मैं। थोड़े थ्री डी डायग्राम में इसमें आपको प्रॉब्लम आएगी तो हम नॉर्मल बनाते हैं, आप इमेजिन तो कर ही लोगे। देखो ये आपका न्यूक्लियस है, ठीक, तो ये एक लोब, ये दूसरी लोब, ये इसकी थर्ड लोब और ये हो गई इसकी फोर्थ लोब। ठीक है, तो ये एक्सिस को हम बोलते हैं एक्स एक्सिस। तो आप देखिए ये जो एक्सिस होगी ये कौन सी एक्सिस कहलाएगी, वाई। तो जब किसी डी ऑर्बिटल की दोनों लोब्स एक्स और वाई एक्सिस के अलोंग लाई करती है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, डी एक्स वाई ऑर्बिटल बोलते हैं। अब आप ध्यान से देखें, ऊपर ऐसे होगी जेड एक्सिस होगी ना, ठीक है। तो आप यहां से देखो आपको नोडल प्लेन्स, अरे यार उल्टा बन गया, सॉरी भावना में बह गया मैं, डी एक्स वाई ये नहीं होता, सॉरी डी एक्स वाई क्या होता है, वापस से देखें दोबारा से और ध्यान से देखें, यह है मान लो एक्स एक्सिस, ठीक है, और यह है आपकी वाई एक्सिस। अब अगर किसी ऑर्बिटल की चारों लोब्स एक्स वाई प्लेन में लाई करें, तो जब चारों लोब्स एक्स वाई प्लेन में लाई कर रही है तो इस ऑर्बिटल को हम किस नाम से जानते हैं, डी एक्स वाई ऑर्बिटल के नाम से जानते हैं। ठीक है, एक चीज। दूसरी चीज, दूसरी चीज क्या है कि आपके पास ये जो डी एक्स वाई ऑर्बिटल होगा, यहां देखो ये जेड एक्सिस होगी, तो अगर मैं एक प्लेन देखूं ये वाला जिसको ऐसे कट करे ऐसे, तो बताओ वो प्लेन कौन सा होगा, एक्स जेड। ऐसे एक प्लेन देखो जो इसको ऐसे कट करे, बताओ वो प्लेन कैसा होगा, वाई जेड। तो एक डी ऑर्बिटल के अंदर दो नोडल प्लेन्स होते हैं। कितने नोडल प्लेन्स होते हैं, दो। तो देखिए यहां पर दो नोडल प्लेन्स हैं और वो दो नोडल प्लेन्स कौन कौन से हैं, एक तो है एक्स जेड और एक है वाई जेड। बहुत आसान है याद रखना, कैसे, ऑर्बिटल कौन सा है, एक्स और वाई, तो जो एक्सिस बची उसके कॉम्बिनेशन बनाते जाओ। कौन सी एक्सिस बची, जेड, तो एक एक्स जेड एक वाई जेड, एक्स जेड और वाई जेड, सही है। इसी तरह, इस तरह अगर मैं आपसे बात करूं डी वाई जेड ऑर्बिटल की, तो बताओ डी वाई जेड में क्या होगा, वही ये आपकी एक एक्सिस, ये दूसरी एक्सिस, इसको वाई एक्सिस बोल दो, इसको जेड एक्सिस बोल दो। तो अब इन ऑर्बिटल्स की लोब, ये जो लोब्स होंगी ये वाई जेड प्लेन में लाई कर रही होंगी, इसलिए हम इसको डी वाई जेड ऑर्बिटल बोलते हैं। और बताओ यहां नोडल प्लेन कौन कौन सा होगा, एक तो होगा एक्स वाई और एक कौन होगा एक्स जेड, सही है। इसी तरह थर्ड जो आपका ऑर्बिटल बनेगा वो बनेगा डी एक्स जेड। कौन सा बनेगा, डी एक्स जेड। तो अब बनाने की जरूरत नहीं है, डी एक्स जेड में एक्स जेड प्लेन में लोब्स लाई कर रही होंगी और इसके लिए जो नोडल प्लेन्स होंगे वो कौन कौन होंगे, एक तो होगा एक्स वाई और एक होगा वाई जेड।
सही है, एक चीज तो ये, तो आपको डी ऑर्बिटल का नाम देखकर उसमें नोडल प्लेन्स निकालने आने चाहिए। तो बहुत ही आसान सी ट्रिक मैंने आपको बताई, जो एक्सिस बची है उसके साथ बाकी दोनों एक्सिस को आप कंबाइन करते हुए चलो तो आपको अपने आप नोडल प्लेन मिलते जाएंगे। दूसरी चीज, अगर आप ध्यान से देखें तो इन ऑर्बिटल्स की लोब्स एक्सिस के बीच में लाई कर रही है। कहाँ लाई कर रही है? एक्सिस के बीच में, एक्सिस के ऊपर लाई नहीं कर रही है। इसलिए इन तीनों ऑर्बिटल्स को हम नॉन एक्सियल ऑर्बिटल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? These are the non axial orbitals. और इन तीनों को कंबाइंड फॉर्म में हम प्यार से बोलते हैं टी टू जी। क्या बोलते हैं? T to जी। तो देखें ये हमारे पास तीन ऑर्बिटल्स हैं, एक डी एक्स वाई, एक डी वाई जेड और एक डी जेड एक्स। इन तीनों ऑर्बिटल्स को हम कंबाइंड फॉर्म में किस नाम से जानते हैं? टी टू जी के नाम से जानते हैं। ठीक, टी का मतलब ट्रिपल ई और जी का मतलब होता है डीजनरेट। ये हम अभी आगे सीखेंगे इस टर्म को, डीजनरेट को। अभी तो आप इतना लिखकर छोड़ दो कि डी ऑर्बिटल के जो पांच डी ऑर्बिटल होते हैं उनमें से तीन डी ऑर्बिटल्स की जो लोब्स हैं वो एक्सिस के बीच में लाई करती है, इसलिए हम इन्हें नॉन एक्सियल ऑर्बिटल्स बोलते हैं। सही है। इन तीन के बाद मेरे पास दो और ऑर्बिटल्स आते हैं, जिनमें से एक है D x square minus Y square. देखिए D x square minus Y square बोलने के लिए है, एक्चुअली इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है अभी आपको दिखाई देगा। तो ये आप देखो, मेरी एक्स एक्सिस है और ये मान लो वाई एक्सिस है। तो डी एक्स का मतलब क्या है, जब दोनों लोब्स एक्स एक्सिस के अलोंग, तो देखो दो बार एक्स पे आ गई तो एक्स स्क्वायर, और वाई एक्सिस के अलोंग लाई कर रही हो तो इस ऑर्बिटल को हम बोलते हैं D x square minus Y square. क्या बोलते हैं? D x square minus Y square. अब तो सबको दिखाई दे रहा है कि यहां पर लोब्स एक्सिस के अलोंग है, तो इसे हम कौन सा ऑर्बिटल बोलते हैं? एक्सियल ऑर्बिटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक्सियल। तो डी ऑर्बिटल्स के अंदर दो तरह के सेट चलते हैं, एक एक्सियल सेट होता है और एक कौन सा होता है आपका non axial set of orbitals होता है। चलिए बहुत ही अच्छा। यहां पर भी नोडल प्लेन्स होते हैं, लेकिन जैसे यहां नोडल प्लेन्स के नाम थे, यहां नोडल प्लेन का कोई नाम नहीं होता है। देखो एक प्लेन आपको ये मिलेगा और एक प्लेन आपको ये मिलेगा, और ये नोडल प्लेन्स एक्स एक्सिस से 45 डिग्री एंगल पर होंगे, चाहे एक्स से देख लो चाहे वाई से देख लो। इसका मतलब देखो इन ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी एक्सिस के अलोंग सबसे ज्यादा होती है, जबकि अगर आप इधर आ जाओ तो इन ऑर्बिटल्स में इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी एक्सिस के बीच में ज्यादा होती है। तो इनसे भी आपसे थ्योरेटिकल क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, थोड़ा सा ध्यान रखना। तो ये आपकी शेप हो गई D x square minus Y square की। इसमें भी दो नोडल प्लेन होते हैं, लेकिन इन नोडल प्लेन्स को हम X Y, Y Z, Z X नहीं बोल सकते हैं। ये दोनों नोडल प्लेन्स एक दूसरे से भी, एक दूसरे तो 90 डिग्री एंगल पर होते हैं और दोनों एक्सिस से कितने एंगल पर होते हैं? 45 डिग्री एंगल पर होते हैं। Last and very important, D Z square orbital. D Z square orbital की शेप इन ऑर्बिटल से थोड़ी डिफरेंट होती है। बहुत ध्यान से देखें, इसकी शेप के लिए आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा चीजों को। देखें, ये अगर मान लूं मैं जेड एक्सिस है, ठीक, ये न्यूक्लियस है, तो जेड और जेड ऑर्बिटल जो होता है उसकी शेप इन सबसे थोड़ी अलग होती है। उसमें क्या होता है देखो, इधर एक लोब बनती है, इधर भी एक लोब बनती है, ठीक है, जेड एक्सिस के अलावा। दूसरा, ये जो आपका प्लेन है, ये एक्स और ये वाई, है ना, ये जो प्लेन होगा ये एक्स वाई प्लेन होगा आपका। ये इसको ऐसा करो, आप ऐसे बना लो चाहो तो, ठीक है, ये एक्स वाई प्लेन है। तो डी जेड ऑर्बिटल में इन लोब्स की जेड एक्सिस के साथ साथ ये लोब्स और कहां प्रेजेंट होती है, इस एक्स वाई प्लेन में ऐसे रिंग फॉर्म करती है। हाँ, क्या फॉर्म करती है? रिंग, इस तरह की। तो मतलब जेड एक्सिस पर तो इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस होते ही हैं, जेड एक्सिस के साथ साथ और इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस कहाँ होते हैं? इस एक्स वाई प्लेन में भी होते हैं। जेड ऑर्बिटल के लिए जो two third of electron density है लाइज ऑन जेड एक्सिस, मतलब जितना भी इलेक्ट्रॉन मिलेगा उसकी टू थर्ड प्रोबेबिलिटी तो जेड एक्सिस के अलोंग होगी, ये वाली, ठीक। और जो वन थर्ड प्रोबेबिलिटी है तो इसको हम वन थर्ड इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बोल देते हैं, वो किस में लाई करेगी? That lies in this X Y plane. किस में लाई करती है? एक्स वाई प्लेन में लाई करती है। तो ये डिफरेंस है, इसकी शेप इन सबसे डिफरेंट। जब बाकी सब में डबल डंबल बनती है, यहां पर एक डंबल बनकर साथ में क्या बनती है? एक रिंग। ये भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, ये भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। अब आप देखो, अब आप कोई भी प्लेन न्यूक्लियस से लेकर जाओ, क्या लेकर जाओ? न्यूक्लियस से। अच्छा, नोडल प्लेन की एक डेफिनेशन होती है, वो भी आप लिख लेना यहां पर। नोडल प्लेन क्या होता है? Nodal plane is an imaginary plane, it is an imaginary plane which passes through nucleus. मैंने लिखवा ही नहीं थी आपको तो लिखवा देता हूं। And no electrons are found.
on it. तो एक नोडल प्लेन हमेशा न्यूक्लियस से पास होगा और उस पर इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस क्या होंगे? जीरो। अब आप न्यूक्लियस से कोई भी प्लेन पास करो, देखो वो इस इलेक्ट्रॉन क्लाउड को कट करेगा, इसका मतलब उस पर तो इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस होंगे ही होंगे, है ना। तो यहाँ नोडल प्लेन नहीं होता है। तो ये क्या हुआ, बाकी सारे डी ऑर्बिटल में दो नोडल प्लेन थे, यहाँ डी जेड स्क्वायर में कोई नोडल प्लेन नहीं है। हाँ, यहाँ नोडल प्लेन नहीं होते हैं, लेकिन यहाँ पर एक दूसरे तरह के नोड्स होते हैं जिनको आप कोनिकल नोड्स या फिर नोडल सरफेसेस के नाम से भी जानते हो। देखना, बना रहा हूं, बनाऊंगा तो आपको दिखाई देगा। जैसे मैं ये एक कोन बनाऊं और ये दूसरा कोन बनाऊं, ठीक है, ये दो लाइनें हैं, ये ऐसे न्यूक्लियस के ऊपर आके मर्ज हो रही है और ऐसे पीछे निकल जाएंगी, ऐसे ये इधर निकल जाएगी, इधर, लाइक this. मतलब ये लोब्स को कट नहीं कर रही होंगी, ठीक है। अब ध्यान से देखना, थोड़ी सी डिजाइनिंग तो आएगी ही यहाँ। इसका फ्रंट साइड है, ये इसका बैक साइड है। तो आप देखो ये जो ऑरेंज वाली लोब है ये इस कोन के अंदर है। ये लोब इस, इस पूरी सरफेस को कहीं से ना तो कट कर रही है ना फिर ना ही टच कर रही है, ठीक है। तो इस तरह से इसके अंदर कन्फाइंड है। तो ये बना हमारा एक कोनिकल नोड। क्या बोलते हैं हम इसको? कोनिकल नोड, या फिर हम इसे एक कोनिकल सरफेस भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोनिकल नोड बोलते हैं या फिर कोनिकल सरफेस बोलते हैं। सेम ऐसी सरफेस यहां पर भी बनेगी। देखें, ये इसका बैक पीछे वाला हिस्सा होगा और ये इस सरफेस का फ्रंट वाला हिस्सा होगा, ठीक है। तो ये लोब भी इसको कहीं भी कट भी नहीं कर रही और ना ही टच कर रही है। तो ये आपका दूसरा कोनिकल नोड है। तो हाँ जी, ये बिल्कुल सही बात है कि एक डी जेड स्क्वायर ऑर्बिटल के अंदर नोडल प्लेन्स नहीं होते हैं। क्या होता है यहाँ पर? यहाँ पर नोडल सरफेसेस होती हैं या फिर आप इन्हें कोनिकल नोड्स भी बोल सकते हो। तो ये आप ध्यान रखें, कोनिकल सरफेस नहीं, रादर आप इसे नोडल सरफेस बोलते हैं। तो होते वही दो हैं, लेकिन यहाँ प्लेन की जगह सरफेस होती है। चलिए, अब अगर आप ध्यान से देखें, क्योंकि यहाँ पर maximum electron density Z axis के अलोंग लाई कर रही है और यहाँ एक्स और वाई के अलोंग लाई कर रही है, तो ये सेट जो ऑर्बिटल्स का है इन्हें हम एक्सियल ऑर्बिटल्स के नाम से जानते हैं। किन के नाम से जानते हैं? एक्सियल ऑर्बिटल्स, और इन्हें हम प्यार से बुलाते हैं ईजी। तो ईजी में आपके दो सेट हो गए, एक डी जेड स्क्वायर और एक D X square minus Y square. इस तरह से इन पांच डी ऑर्बिटल्स को, ये चीज आपके आगे ट्वेल्थ क्लास में बहुत काम में आएगी जब आप एक चैप्टर पढ़ोगे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स। तो बेसिकली अभी हम ये सीख रहे हैं, ये आपका बेस क्रिएट हो रहा है और ये चीजें आपको धीरे-धीरे यूज करते करते याद हो जाएंगी, रटने की जरूरत नहीं है। तो पांच डी ऑर्बिटल्स को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। तीन ऑर्बिटल्स वो जिनकी लोब्स एक्सिस के बीच में लाई करती हैं, इन्हें हम नॉन एक्सियल ऑर्बिटल्स बोलते हैं। और दो ऑर्बिटल्स वो जिनकी लोब्स एक्सिस के अलोंग लाई करती है। नॉन एक्सियल सेट को हम टी टू जी बोलते हैं, और जो आपका एक्सियल सेट है इसे हम ई जी के नाम से जानते हैं। आई बात समझ में? चलिए तो अब आप ये डायग्राम्स बनाएं, फिर हम बढ़ते हैं आगे। तो अब शुरू करते हैं अपने अगले क्वांटम नंबर के साथ, जिसका नाम है स्पिन क्वांटम नंबर। बहुत ही सिंपल सा क्वांटम नंबर है और ये मैं आपको पहले बता चुका हूं कि एक थ्योरेटिकल क्वांटम नंबर है। फिर डाले अपना fourth and last which is spin quantum number. देखिए मैं इसे स्मॉल एस से या कुछ लोग इसको एम एस भी लिख देते हैं कभी-कभी, वैसे मैं तो स्मॉल एस ही यूज करूंगा। स्पिन क्वांटम नंबर नाम से पता लग रहा है, देखो जैसे अर्थ सन के अराउंड भी घूमती है और अपनी एक्सिस पर भी क्या करती है, वो स्पिन करती है, है ना। तो स्पिन क्वांटम नंबर बेसिकली एक इलेक्ट्रॉन के स्पिन को दिखाता है। किस चीज को दिखाता है? स्पिन को दिखाता है। इलेक्ट्रॉन अपनी एक्सिस के अबाउट जो स्पिन करता है उस चीज को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? Spin quantum number. तो सबसे पहली चीज ये किसको रिप्रेजेंट करता है? It represents the spin of an electron about its, about its own axis. ठीक है, तो अपनी खुद की एक्सिस के अबाउट जो इलेक्ट्रॉन आपका स्पिन करता है उसको हम स्पिन क्वांटम नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं। अब आप देखें इस इलेक्ट्रॉन के स्पिन करने की दो ही डायरेक्शन है, या तो ये क्लॉकवाइज स्पिन करेगा या फिर ये एंटी क्लॉकवाइज स्पिन करेगा। तो इसको ना हम प्रोबेबिलिटी से बात करते हैं कि भाई एक इलेक्ट्रॉन के जो स्पिन की प्रोबेबिलिटीज हैं वो दो ही हैं, टोटल केसेस दो ही हैं, या तो वो क्लॉकवाइज घूमेगा या फिर वो एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा। तो बताओ उसके क्लॉकवाइज घूमने के चांसेस कितने हैं? फिफ्टी परसेंट, है ना, दो ही तो केस है, या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। और एंटी क्लॉकवाइज घूमने के चांस भी कितने होते हैं? Fifty percent. तो बेसिकली हम क्या करते हैं, देखो जो स्पिन क्वांटम नंबर होता है इसको दो वैल्यूज देते हैं। एक तो होता है आपके पास एंटी क्लॉकवाइज स्पिन, ठीक, जब एंटी क्लॉकवाइज स्पिन होता है तो एस की वैल्यू हम लेकर चलते हैं माइनस हाफ और इसको हम एक अप डाउनवर्ड एरो से दिखाते हैं। सेकंड आपके पास होता है clockwise spin. Clockwise spin के लिए हम एस को वैल्यू देते हैं प्लस हाफ और इसको हम एक अपवर्ड एरो से दिखाते हैं, ऐसे जैसे सिंगल हेड एरो दिखाते ही हूँ, ठीक है। तो आपको दिख रहा है, देखो ये ऐसे घूमेगा क्लॉकवाइज, ये घूमेगा आपका एंटी क्लॉकवाइज। समझ रहे आप इस चीज को? तो स्पिन क्वांटम नंबर की दो ही वैल्यूज होती हैं, पॉसिबल वैल्यू प्लस हाफ और दूसरी वैल्यू क्या होती है माइनस हाफ। और सिंपल है, क्लॉकवाइज स्पिन यानी अपवर्ड, अ, हाँ अपवर्ड एरो और एंटी क्लॉकवाइज स्पिन आपका किसको डिनोट कर रहा होगा, डाउनवर्ड एरो को डिनोट कर रहा होगा। एक चीज तो आपको ध्यान रखनी है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो आपको ध्यान रखना चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन के स्पिन की वजह से, या फिजिक्स में पढ़ोगे आगे, यहाँ पर दो तरह के मोमेंटम जनरेट होते हैं, एंगुलर मोमेंटम। एक मोमेंटम तो होता है न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन घूम रहा है एक ऑर्बिट के अंदर, ठीक, उससे तो आपका जनरेट होता है ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम। क्या जनरेट होता है? ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, जो हमने पढ़ा भी था, which is h upon two pi into root L into L plus one. ये तो होता है आपका ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, ठीक। ऐसे ही आपके पास एक और आता है spin only moment, spin only angular momentum, जो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन के स्पिन की वजह से होता है। इसका फॉर्मूला बनता है h upon two pi into mod of s into s plus one. हाँ जी, ये एक फिक्स्ड वैल्यू आएगी क्योंकि एस की दो ही वैल्यू हो सकती है, प्लस हाफ या फिर माइनस हाफ, तो ये फिक्स है। लेकिन ये फॉर्मूला होता है स्पिन ओनली एंगुलर मोमेंटम का, तो इसे भी आप ध्यान रखें। आपसे ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम पूछेगा तो आप h upon two pi into root L into L plus one लिखोगे। अगर आपसे स्पिन ओनली एंगुलर मोमेंटम पूछेगा तब आप कितना लिखोगे, h upon two pi into root mod of s into s plus one. चलिए, तो ये थे आपके चार क्वांटम नंबर्स जिनसे हमको डील करना था। अब एक बार इनको समराइज करते हैं और कुछ एक छोटे-छोटे फॉर्मूले हैं जो आपको यहाँ पर ध्यान रखने होंगे, ठीक। देखिए, हमने ओवरऑल चार क्वांटम नंबर्स पढ़े। हमने सबसे पहला क्वांटम नंबर पढ़ा प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। ये जो आपका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है, इसे आप एनर्जी शेल भी बोल सकते हो, आप इसे ऑर्बिट भी बोल सकते हो। तो principal quantum number N basically एक शेल को रिप्रेजेंट करता है, सही है। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के बाद हम लोगों ने पढ़ा एजीमुथल क्वांटम नंबर एल, जो कि बेसिकली एक सबशेल को रिप्रेजेंट करता है। अब अगर आप ध्यान दें, बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो है, ये आपने देख लिया था एक गिवन शेल में जितना शेल का नंबर है उतने ही सबशेल होते हैं। फर्स्ट शेल है तो फर्स्ट शेल में एक ही सबशेल होता है, है ना। चलिए, तीसरी चीज ऑर्बिटल। ऑर्बिटल को कौन डिनोट करता है? एम, ठीक। तो जो आपका मैग्नेटिक क्वांटम नंबर है वो किसको डिनोट करता है? ऑर्बिटल को। तो ये एम, एल, एन, एल और एम, इन तीनों के वैल्यू से हम अब आइडिया लगा सकते हैं क्या कि देखें आपका जो फर्स्ट शेल है n equal to one, first shell में एक ही सबशेल होगा क्योंकि एन की वैल्यू वन है तो एक ही सबशेल आएगा और वो एक सबशेल होता है एस, तो उसे हम डिनोट करते हैं वन एस से, ठीक है। और इसमें एक ही ऑर्बिटल होता है, इसे हम एक बॉक्स से भी डिनोट कर सकते हैं और यही आपका वन एस ऑर्बिटल भी कहलाएगा। ऐसे जब आप n equal to second two में आओगे, सेकंड शेल में, तो सेकंड शेल में आपको जितने एन की वैल्यू उतने सबशेल मिलेंगे, दो सबशेल मिलेंगे जिन्हें हम टू एस और टू पी के नाम से जानते हैं। तो टू एस में एक ही ऑर्बिटल होता है टू एस, लेकिन टू पी में तीन ऑर्बिटल होते हैं। कौन कौन से? एक होगा टू पी एक्स, एक होगा टू पी वाई और एक होगा टू पी जेड। समझ रहे हैं? तो गिनते चलें, फर्स्ट शेल में कितने ऑर्बिटल फर्स्ट शेल में एक ऑर्बिटल, सेकंड शेल में वन टू थ्री फोर, कितने ऑर्बिटल्स? फोर ऑर्बिटल्स। इसी तरह आप आओ थर्ड शेल में, थर्ड शेल में कितने सबशेल होंगे? तीन सबशेल होंगे, यानी जितने शेल हैं उतने ही सबशेल होंगे। तो तीन सबशेल कौन कौन से होंगे? थ्री एस होगा, थ्री पी होगा, और कौन होगा? थ्री डी होगा। बोलो होगा। तो three S, three P, three D तीनों हो गए। अब थ्री एस के अंदर एक ही ऑर्बिटल होगा जिसे हम थ्री एस ऑर्बिटल बोलेंगे। थ्री पी के अंदर अगेन तीन ऑर्बिटल होंगे जिनको हम नाम दे सकते हैं three P X, three P Y और थ्री पी जेड। सही है क्या? ऐसे ही थ्री डी के अंदर कितने ऑर्बिटल्स होंगे बताओ, याद है फॉर्मूला? हाँ, वेरी गुड। डी के लिए एल की वैल्यू कितनी हो जाती है? टू। और नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स कैसे निकालेंगे? टू एल प्लस वन से। किससे निकालेंगे? टू एल प्लस वन से। तो यहाँ पे आप वैल्यू रखो तो देखो थ्री डी सबशेल के अंदर फाइव ऑर्बिटल्स होंगे जिनकी नेमिंग आप कर सकते हो as three D X Y, three D Y Z, three D Z X, three D X square minus Y square और थ्री डी जेड स्क्वायर। वैल्यूज तो आपको याद ही है, minus two, minus one, zero, plus one, plus two, minus one, zero, plus one. Order fix नहीं है, किसी की कोई वैल्यू हो सकती है। तो गिनो one two three four five six seven eight nine. बताओ कितने ऑर्बिटल्स हो गए? नाइन हो गए ना। तो अब आप प्रेडिक्ट करो, बताओ एन इक्वल टू फोर में कितने ऑर्बिटल्स होंगे? हाँ, सिक्सटीन ऑर्बिटल्स होंगे। दिख रहा है ना, वन वन टू है तो फोर, सही है, थ्री है तो कितना हो गया नाइन, फोर है तो सिक्सटीन, फाइव है तो ट्वेंटी फाइव, इस तरह चलता रहेगा। तो देखो यहां से हम कुछ फॉर्मुलेज बना सकते हैं अगर आप चीजों के ऊपर ध्यान दें। देखें पहला formula, number of subshells in a given shell, उसका फॉर्मूला होता है एन, मतलब जितना शेल का नंबर होगा उतने ही उसमें सबशेल होंगे। ठीक, दूसरा formula, maximum number of orbitals, या सिंपल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स लिख लो आप तो भी, in a shell that will be equal to n square. दिख रहा है, एन का number one, orbital one, two, four, three, nine, four, sixteen. और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, इसको हम प्रूव थोड़ा आगे चलकर करेंगे, that is maximum number of electrons, maximum number of electrons in a shell and that will be equal to two n square.
ये फॉर्मूला यहीं से आया है। एक ऑर्बिटल में जो शेल होते हैं उनका नंबर होता है एन स्क्वायर, सॉरी एक शेल में जो ऑर्बिटल होते हैं, और एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, उसको भी हम प्रूव करेंगे। लेकिन अभी आपके लिए तीन फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है, इनको आप ध्यान रखें। ये कभी-कभी आपके डायरेक्ट भी हो जाते हैं और कभी-कभी आपको इनको इनडायरेक्टली भी यूज करना होता है। चलिए, तो ये हुई कहानी क्वांटम नंबर्स की। क्वांटम नंबर्स हमने क्या-क्या सीखा ये हमने देख लिया है। अब हम इन क्वांटम नंबर्स को यूज करेंगे एक एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए। क्या करने के लिए? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए। तो I hope ऐसा करो आप इसे कॉपी कर लो फटाफट से, और फिर हम बढ़ते हैं आगे और सीखते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना। चलिए अब बढ़ते हैं आगे और मूव करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के ऊपर। देखिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए हमें इलेक्ट्रॉन्स को अलग-अलग ऑर्बिटल्स के अंदर फिल करना होता है। कैसे फिल करते हैं हम बात करेंगे, बट सबसे पहले उससे भी पहले हम एक चीज डिस्कस कर लें, that is representation of electronic configuration. एक एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको क्या-क्या इंफॉर्मेशन दे सकता है। तो देखें, अगर सपोज मैंने आपके सामने लिख दिया थ्री डी थ्री, ठीक, तो यहां पर जो पहला थ्री लिखा हुआ है ये, ये आपको बताता है नंबर ऑफ शेल, आपका जो ऑर्बिटल है वो कौन से शेल को बिलोंग करता है, तो ये थर्ड शेल को बिलोंग करता है। डी ये आपको बताएगा सबशेल कि भाई थर्ड शेल में ये डी सबशेल के अंदर है, ठीक है। अगर आप इस थ्री डी को पूरा लिख लो और थ्री डी के साथ नाम भी लिख दो, मान लो थ्री डी एक्स वाई लिख दिया मैंने, तो ये चीज पूरी ऑर्बिटल को बोलती है कि भाई ये मेरा three D X Y orbital है, ठीक। तो जो पूरा येलो सर्कल है ये ऑर्बिटल की इंफॉर्मेशन दे देता है आपको। और <clears throat> ये जो थ्री लिखा हुआ ये, ये आपको उस सबशेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दिखाता है कि थ्री डी सबशेल में आपके कितने टोटल इलेक्ट्रॉन्स आपने फिल किए हुए हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन आपको इस एक चीज से लिखी हुई चीज से मिल सकती है, है ना। एक चीज तो ये। दूसरा, आप लोग ये सोचते हो कि यार ये शेल सबशेल दिखते कैसे होंगे। देखो मैं आपको एक चीज बता दूं, Atomic Structure में आप जितना ज्यादा इमेजिन करने की कोशिश करोगे उतना ज्यादा आपका दिमाग खराब होता जाएगा। क्यों? क्योंकि, अ, बेसिकली आप एटम को खुद तो देख सकते हो नहीं, तो आपके इमेजिनेशन से कुछ भी कंसेप्ट बना लेते हो अपने अपने। तो जितना आपको बताया जा रहा है उतना ही फोकस करें, बेमतलब की चीज़ों को दिमाग में ना घुमाएं। एक चीज़। दूसरा, हाँ, आप देखना चाहते हो शेल तो मैं आपको समझाता हूँ। देखो ये एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है, मान लो आपका स्कूल है कोई भी, तो आपके स्कूल की एक बिल्डिंग है और इसके अंदर बहुत सारे फ्लोर्स हैं, one two three four five let's say, ठीक है। तो ये एक <clears throat> atom है, स्कूल को आप एक एटम मान लो। ये जो आपके अलग-अलग फ्लोर्स हैं इनको हम शेल्स बोल देते हैं। ये फर्स्ट शेल है, ये सेकंड शेल है, ये थर्ड शेल है, ये फोर्थ शेल है और ये फिफ्थ शेल है। अब आप जाओगे, आप एटम में एंटर करो, एटम में एंटर करते देखो आपके पास बहुत सारे शेल्स हैं। मान लो आप एक शेल में गए, इस शेल में गए, कौन से शेल में गए, थर्ड शेल में गए। अब थर्ड फ्लोर पे जब आप जाते हो तो वहां पर बहुत सारे रूम्स होते हैं, होते नहीं होते, होते हैं ना। तो ये रूम्स जो हैं, इन रूम्स को हम लोग क्या बोल सकते हैं, सबशेल्स बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, सबशेल्स। तो शेल, शेल के अंदर कौन है, सबशेल। अब एक रूम के अंदर और जाओगे जब आप, तो वहां पर क्या होती है, बहुत सारी डेस्क लगी होती है ऐसे। इन डेस्क को आप क्या बोल सकते हो, ऑर्बिटल्स। और इनके अंदर जब आप, आप जाकर बैठोगे तो उनको हम लोग क्या बोल सकते हैं, इलेक्ट्रॉन्स बोल सकते हैं। तो ये आप इस ऑर्डर में सोच सकते हो, ठीक है। सबसे पहले कौन दिखता है आपको, शेल। शेल के अंदर कौन होता है, सबशेल। सबशेल के अंदर कौन होते हैं, ऑर्बिटल। और ऑर्बिटल के अंदर कौन होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स। इसी तरह से आपके इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग की जाती है अलग-अलग ऑर्बिटल्स के अंदर। बोलो कहानी समझ में आ रही है? चलिए कहानी समझ में आ रही है तो हम बढ़ते हैं आगे। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने के लिए आपको कुछ रूल्स को फॉलो करना पड़ता है, तो उन रूल्स को हमें यहाँ पर एक-एक करके डिस्कस करना पड़ेगा। तो इनमें जो सबसे पहला रूल होगा that is called Aufbau's principle. देखें ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आसान है, आपने पढ़ा भी होगा। ऑफबो ने हमको एक्चुअली सिखाया कि कैसे, अ, ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स को फिल करते हैं। तो ऑफबो ने कहा <clears throat> कि जब भी आपको <clears throat> जब भी आपको अलग-अलग ऑर्बिटल्स के अंदर इलेक्ट्रॉन भरने हैं तो वो उनकी एनर्जी के ऑर्डर में फिल करना चाहिए। मतलब जिस ऑर्बिटल की एनर्जी सबसे कम है उसको सबसे पहले फिल किया जाना चाहिए, उसके बाद उससे हाई वाला, फिर उसके बाद उससे हाई वाला, और इस तरह से इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करनी चाहिए। सो ऑफबाउस प्रिंसिपल क्या कहता है, according to this principle filling of electrons in different orbitals, in different orbitals is done in, in increasing order, in increasing order of their energies. That is, lowest energy orbital will be filled first. तो वो ऑर्बिटल जिनकी एनर्जी सबसे कम होगी उनको आप सबसे पहले भरोगे। ठीक है भाई, समझ गए कि जिस ऑर्बिटल की एनर्जी सबसे कम होगी उसको हम सबसे पहले भरेंगे और जिसकी बाद में होगी उसको सबसे बाद में भरेंगे। लेकिन पता कैसे लगेगा कि किसी ऑर्बिटल की एनर्जी है क्या? हमें कैसे पता कि कौन सा ऑर्बिटल लो एनर्जी पर है और कौन सा ऑर्बिटल हायर एनर्जी पर है? तो इस चीज को बताने के लिए एक लॉ इंट्रोड्यूस किया। <clears throat> इस चीज को बताता है एन प्लस एल रूल। कौन बताता है? N plus L rule. N plus rule के हिसाब से अगर आपको दो ऑर्बिटल्स की एनर्जी को कंपेयर करना है, फॉर एग्जांपल मुझे थ्री पी और फोर एस इनकी एनर्जी को कंपेयर करना है, तो मुझे इनके लिए क्या निकाल लेनी चाहिए? एन प्लस एल की वैल्यू निकाल लेनी चाहिए। अगर जिस ऑर्बिटल के लिए एन प्लस एल की वैल्यू ज़्यादा आती है उसकी एनर्जी क्या होगी? ज़्यादा, और जिसके लिए एन प्लस एल की वैल्यू कम आएगी उसकी एनर्जी क्या होगी? कम। तो आप देखें, मैंने आपको सिखाई दिया एन क्या बताता है एल, तो देखो थ्री, ये तो गई एन की वैल्यू, तो इस ऑर्बिटल के लिए एन तो हो गया थ्री, पी सबशेल के लिए एल कितना होता है वन, ऐसे ही इसके लिए एन हो गया फोर और एल कितना हो गया जीरो, एस ऑर्बिटल है। तो बताओ इसके लिए एन प्लस एल की वैल्यू कितनी आ गई? फोर, और इसके लिए भी एन प्लस एल की वैल्यू कितनी आ गई? फोर। अब ये लो सर, आपने जो बोला तो फॉल्स हो गया, चलो एक ऑर्बिटल और ले लेते हैं, एक साथ डिस्कस कर लेंगे। एक मैं थ्री एस ले लेता हूँ, तो थ्री एस ऑर्बिटल के लिए आप देखो तो एन इज इक्वल्स टू कितना हो गया थ्री और एल इज इक्वल्स टू कितना आ गया जीरो, तो इसके लिए एन प्लस एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी three. So according to N plus L rule, इन तीनों में से जिसके लिए एन प्लस एल की वैल्यू सबसे कम होगी वो ऑर्बिटल सबसे लोअर एनर्जी पर होगा, यानी थ्री एस ऑर्बिटल की एनर्जी जो होगी वो इनमें सबसे कम होगी। सही है। अब हाँ दूसरी कहानी, अब जब एन प्लस एल सेम है तो पता है आपको, चलो ध्यान रखना, अगर एन प्लस एल की वैल्यू सेम है तो वो ऑर्बिटल जिसके लिए एन ज्यादा उसकी एनर्जी भी ज्यादा, और जिसके लिए एन कम उसकी एनर्जी भी क्या होगी कम। ये हमने बोर्स मॉडल में भी सीखा था कि एनर्जी एन स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, तो वो चीज़ यहाँ पर भी वैलिडेट, मतलब इक्वेशन वैलिडेट नहीं होता पर कंसेप्ट वैलिडेट होता है कि जिसके लिए एन ज्यादा होगा उसकी एनर्जी क्या होगी ज्यादा होता है। और सेकंड नंबर पे कौन आएगा थ्री पी, और उसके बाद नंबर किसका आएगा फोर एस का। तो बस यही होता है एन प्लस एल रूल। और अब हम इस एन प्लस एल रूल को यहां पर लिख सकते हैं, that is according to this rule, according to this rule the orbital having, the orbital having lower value of n plus L will be at lower energy. तो वो ऑर्बिटल जिसके लिए n plus L की वैल्यू कम है वो लोअर एनर्जी पर होगा। दूसरी चीज, if, if two orbitals have same value of n plus L, then, then the orbital having, then the orbital having lower value, lower value of n will be at lower energy. ठीक, तो यही आपका n plus rule है। आप पहले स्टेटमेंट लिख सकते हैं और उसके बाद इस एग्जांपल को कॉपी कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल सा प्रिंसिपल, ऑफबाउ प्रिंसिपल। अब आपको ये डिसाइड करना है कि किस ऑर्बिटल की एनर्जी सबसे कम है और फिर सबसे पहले आपको उसी ऑर्बिटल को फिल करना है। तो अगर हम अलग-अलग ऑर्बिटल्स का एनर्जी ऑर्डर देखें तो क्या होता है, one S, two S, two P, three S, three P, three D, four S, four P and so on चलता रहेगा। तो ऑर्डर आपको याद नहीं रखना है। अभी हम जब इलेक्ट्रॉन्स की फिलिंग करने चलेंगे तो ये ऑर्डर आपको अपने आप याद भी हो जाएगा और यूज करना भी आ जाएगा। बस अभी तो आपको एन प्लस एल रूल लगाना आना चाहिए। अब आप ये ध्यान दें, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, this is for a multi electron atom. अगर आपके पास हाइड्रोजन या कोई एक सिंगल इलेक्ट्रॉन एटम है तो उस पर ये ऑर्डर वैलिड नहीं होता है, उसका ऑर्डर यहाँ से डिफरेंट है। तो ये तो आप सभी को याद रहता है, लेकिन उसमें आप लोग गलती कर देते हैं। तो जो मैं अगला ऑर्डर आपको बताने जा रहा हूँ वो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, उसको आप ज़रूर से ध्यान रखें क्योंकि इसके अंदर आप मिस्टेक कर सकते हैं। तो मिस्टेक बिल्कुल ना करें। अगर हम यहाँ पर बात करें फॉर हाइड्रोजन एटम, तो for hydrogen atom N plus L rule is not valid, एक चीज। दूसरी चीज, energy of orbital, energy of orbital depends on the value of n only.
ठीक, ये जो आपको ऑर्बिटल्स की एनर्जी सिर्फ और सिर्फ किसकी वैल्यू पर डिपेंड करती है, एन की वैल्यू पर डिपेंड करती है। आप ध्यान रखें, मतलब अगर हम हाइड्रोजन के लिए ऑर्बिटल्स का एनर्जी ऑर्डर लिखें तो वन एस की एनर्जी सबसे कम होगी, फिर सेकंड शेल के जितने भी ऑर्बिटल्स होंगे सबकी एनर्जी सेम होगी, फिर थर्ड शेल के जितने भी ऑर्बिटल्स होंगे उनकी एनर्जी क्या होगी, सेम, फिर फोर्थ शेल के जितने भी ऑर्बिटल्स होंगे उन सबकी एनर्जी भी हाइड्रोजन एटम के लिए क्या ली जाएगी, सेम ली जाएगी। तो जहाँ बाकी सारे एटम्स के लिए, मल्टी इलेक्ट्रॉन एटम के लिए N plus L rule follow होता है, हाइड्रोजन के लिए ऑर्बिटल्स की एनर्जी सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ किस पर डिपेंड करती है, एन पर। जेई में इस चीज को एक बार यूज कर चुका है एडवांस के अंदर, दोबारा यूज कर सकता है, तो इस चीज का आप स्पेसिफिकली ध्यान रखें, वरना आप यहां पर मिस्टेक कर सकते हैं। आई बात समझ में? चलिए आप इसे कॉपी करें, फिर हम इसमें कुछ और छोटे मोटे डिस्कशंस करते हैं। चलिए अब इसके बाद देखो एक और बहुत ही काम की चीज। अब क्या ना, बेसिकली आप टर्म सीख रहे हो जिनको आप पूरे आगे तक केमिस्ट्री के अंदर यूज करते रहोगे, इसीलिए क्वांटम नंबर वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और आप सर को शायद सारी चीज़ें अब लिंक भी हो चुकी होगी, शेल, सबशेल, ऑर्बिटल, इलेक्ट्रॉन्स, है ना, और भी, भी आप पढ़ते होगे और क्लैरिटी आती जाएगी। चलिए नेक्स्ट एक छोटा सा और पार्ट है अपने पास जिन्हें हम बोलते हैं डीजनरेट ऑर्बिटल्स। ये टर्म भी आपको कई बार यूज करने को मिलेगा, डीजनरेट ऑर्बिटल्स। देखिए डीजनरेट ऑर्बिटल्स क्या होते हैं? डीजनरेट ऑर्बिटल्स हम उनको बोलते हैं जिनकी एनर्जी क्या होती है, same. So orbitals having, orbitals having same energy, same energy, उन्हीं को हम लोग किसके नाम से जानते हैं, डीजनरेट ऑर्बिटल्स के नाम से जानते हैं। देखो जैसे आप यहां पर टू एस टू पी, तो टू पी में तीन ऑर्बिटल होंगे, इनकी एनर्जी सेम है, तो बताओ यहां पर टोटल कितने डीजनरेट ऑर्बिटल्स होंगे, फोर डीजनरेट ऑर्बिटल्स होंगे। ऐसे आप देखो three S three P three D, three S में वन, थ्री पी में थ्री, थ्री डी में five, five plus three eight plus one nine, यहां पर आपके पास नाइन डीजनरेट ऑर्बिटल्स होंगे, यहाँ पे आपके पास सिक्सटीन डीजनरेट ऑर्बिटल्स होंगे। समझ रहे हैं आप इस चीज को? तो क्योंकि हाइड्रोजन एटम के लिए सिर्फ शेल पर डिपेंड करता है, तो शेल के अंदर जितने भी ऑर्बिटल्स हैं सबकी एनर्जी क्या होगी, सेम होगी, उन्हें हम लोग डीजनरेट ऑर्बिटल्स बोलते हैं। अगर हम नॉर्मल तरीके से बात करें, नॉर्मल तरीके से मतलब क्या है, जैसे मैं आपसे बात करूं पी सबशेल, तो पी सबशेल में क्या होते हैं, तीन ऑर्बिटल्स होते हैं, P X, P Y, P Z. तो आप ये ध्यान रखना, in absence of external field, कौन सा फील्ड, ना तो कोई बाहरी इलेक्ट्रिक फील्ड होना चाहिए, ना ही कोई बाहर से मैग्नेटिक फील्ड लगना चाहिए। किसी भी एक्सटर्नल फील्ड की एब्सेंस में ये जो पी के तीनों ऑर्बिटल्स होते हैं, तीनों की एनर्जी सेम होती है और इन्हें हम क्या बोलते हैं, डीजनरेट ऑर्बिटल्स बोलते हैं। ऐसे ही जब आप डी सबशेल में आओगे तो डी सबशेल में क्या होते हैं, आपके पाँच ऑर्बिटल्स होते हैं, वही आपका D X Y, D Y Z, D Z X, D Z square और D X square minus Y square. हो गए पाँच डी ऑर्बिटल्स। तो इन पाँचों डी ऑर्बिटल्स की एनर्जी भी क्या होती है, सेम। सो दीज ऑर्बिटल्स, है ना, ये अलग-अलग के लिए बोल रहा हूं, पी के लिए अलग बात है, डी के लिए अलग बात है। सो मैं सिंपल जनरलाइज कर रहा हूं, orbitals of a subshell are degenerate in absence of, of an external field. ठीक, तो एक एक्सटर्नल फील्ड के एब्सेंस में क्या होते हैं, आपके जो ऑर्बिटल्स होते हैं वो डीजनरेट होते हैं। बट अगर आपके पास कोई और फील्ड है, but in presence of magnetic और electric field they split into different energy levels. ठीक, तो होगा क्या, अभी तो तीनों की एनर्जी सेम है, लेकिन जैसे मैं इस पे इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फील्ड लगा दूँगा तो हो सकता है P X, P Y, P Z ऐसे ऑर्डर में अरेंज हो जाए। हो सकता है क्या होगा ही, हाँ, कोई ये एक पी एक्स हो सकता है, ये पी वाई हो सकता है या पी जेड हो सकता है, वो फिर डिपेंड करता है। ऐसे ही पाँच डी ऑर्बिटल्स हैं तो ये भी क्या होते हैं, अलग-अलग फील्ड के अंदर अलग-अलग एनर्जी लेवल्स में सेपरेट हो जाते हैं। तो आपको याद है आपने पढ़ा था स्टार्क इफेक्ट और Zeeman effect, splitting of spectral lines. हाँ, वो यही होती है। इलेक्ट्रिक फील्ड या मैग्नेटिक फील्ड लगाने पर <clears throat> वो ऑर्बिटल जो सब सेम एनर्जी लेवल पर थे, अभी क्या हो रहा था, मान लो थर्ड शेल से सेकंड शेल लाइन आई, तो थर्ड शेल से सेकंड शेल आई तो सेकंड शेल पे एक ही लाइन आएगी, लेकिन जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड लगाया ये लाइन और अलग-अलग लाइंस में सेपरेट हो रही थी। क्यों हो रही थी? क्योंकि अभी तक तो क्या थे, सारे ऑर्बिटल्स एक ही लेवल पर थे। जैसे ही आपने इलेक्ट्रिक या मैग्नेटिक फील्ड लगाया ये सारे के सारे अलग-अलग एनर्जी लेवल पर चले गए। अब इलेक्ट्रॉन इन तीनों में से किसी भी लेवल पर जा सकता है और हर लेवल के करस्पॉन्डिंग एनर्जी डिफरेंस क्या होगा, अलग। इसलिए जो वेवलेंथ एमिट होगी वो भी क्या होगी, अलग। तो स्टार्क इफेक्ट और जीमान इफेक्ट को आप यहां से एक्सप्लेन कर सकते हो कि एब्सेंस ऑफ एक्सटर्नल फील्ड में तो सारे ऑर्बिटल्स की एनर्जी क्या रही थी, सेम, लेकिन जैसे ही आपने एक्सटर्नल फील्ड लगाया ऑर्बिटल्स अलग-अलग एनर्जी लेवल में स्प्लिट हो गए, अलग-अलग स्प्लिट हो गए, तो जो इलेक्ट्रॉन होगा वो इन तीनों में से किसी भी ऑर्बिटल में जा सकता है और उसी पॉसिबिलिटी के हिसाब से आपको और एक्स्ट्रा लाइंस मिलेंगी, जिसे हम स्प्लिटिंग ऑफ स्पेक्ट्रल लाइंस बोलते हैं। और ये जो फिनोमिना है जहां ऑर्बिटल्स अलग-अलग एनर्जी लेवल पे चले गए हैं, इसे हम स्प्लिटिंग ऑफ ऑर्बिटल्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Splitting of orbitals.
अभी तो आपके इतना काम में नहीं आएगा, लेकिन जब आप आगे ट्वेल्थ क्लास में चैप्टर पढ़ोगे कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, तो वहाँ पे आप देखना डी ऑर्बिटल्स के स्प्लिटिंग का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है और वो आधे से ज़्यादा चैप्टर उसी चीज़ के ऊपर बेस्ड है। सही है। चलिए, तो ये था आपका पहला rule of filling electrons, that is Aufbau's principle. अभी दो और रूल बचते हैं जिसके बाद हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना सीखेंगे, लेकिन वो हम आज नहीं करेंगे। आज के लिए मेरे हिसाब से इतना ही बहुत है। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास, यहाँ से आगे कंटिन्यू करते हैं। हम डिस्कस करेंगे हुंड्स रूल को और पॉलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल को, और फिर उसके बाद मैं आपको अलग-अलग एलिमेंट्स के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना सिखाऊंगा।